Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, ladies half jacket, gent sweater, बच्चों के sweater किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको आठ के मल्टीपल फंदे लेकर एक फंदा एक्स्ट्रा लेना होगा, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। आठ के मल्टीपल देखिए, आप इसमें आठ फंदे गिन लीजिए, फिर से आठ, फिर से आठ, फिर से आठ, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपका सिर्फ एक फंदा होना चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और सिर्फ चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। Cardigan jacket के लिए आप इस तरह से कोई भी स्कैलप बॉर्डर बना लीजिए। जेंट्स sweater, बच्चों के sweater के लिए आप कोई भी नॉर्मल बॉर्डर बना लीजिए। फंदे बढ़ाने हो तो उल्टी साइड से बढ़ाकर सीधी साइड से इस डिज़ाइन को शुरू कीजिए। तो फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं चालीस फंदे। ये जो border design है इसमें मेरे थर्टी नाइन यानी उनतालीस फंदे थे। डिज़ाइन को सेट करने के लिए ऊपर मैंने एक फंदा बढ़ाया हुआ है। ये जो border design है ये मैं पहले ही चैनल पर इसकी वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक इसकी वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहाँ से आप ओपन करके इस border design को सीख सकती हैं। तो ये देखिएगा, डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। पहला फंदा इसका एस्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो देखिए एक, दो और ये तीन फंदे हम इस तरह से स्टार्टिंग में उल्टे बनाएंगे। फिर धागे को पीछे करेंगे और एक फंदे के तीन फंदे बनाएंगे। देखिए इस तरह से एक फंदा बनाएंगे, धागे को अपनी तरफ कर लेंगे और इसी फंदे में फिर से सिलाई डाल लेंगे और एक फंदा सीधा बुन देंगे। तो देखिए फंदे हमने ये हल्के से लूज रखने हैं। अब एक से तीन हो गए और इसे हम उतार देंगे। अब एक फंदे को ऐसे स्लिप करेंगे, इसको हम बुनेंगे नहीं, ऐसे ही स्लिप कर देंगे। फिर से एक फंदे के हम तीन फंदे बनाएंगे। तो देखिए एक बार फंदे को सीधा बनाएंगे और फंदा हल्का सा लूज छोड़ देंगे। धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और फंदे को सीधा बुन देंगे। तो देखिए एक से हमने तीन बनाए, अब इसे हम स्लिप करेंगे, धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे और अब पांच फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तो अब ये देखिएगा, स्टार्टिंग के तीन फंदे आप ऐसे छोड़ दीजिए। फिर यहाँ से यहाँ तक हमने ये आठ फंदे का डिजाइन बनाया है, इसी को आप बार बार रिपीट करते जाना है। तो धागे को ऐसे पीछे करेंगे, एक फंदे के तीन बनाएँगे। देखिए एक फंदा बुन लिया, धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को हल्का सा लूज रखेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और फिर से फंदे को सीधा बुनेंगे और उतार देंगे। एक से तीन हो गए, एक फंदे को ऐसे स्लिप करेंगे, फिर से एक के तीन बनाएँगे। देखिए एक बार फंदा सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और फिर से हम इसे सीधा बुनेंगे और उतार देंगे। तो एक से हमने तीन बनाए, धागे को अपनी तरफ करेंगे और पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। तो धागे को पीछे करेंगे और एक फंदे के तीन बनाएंगे। एक बार सीधा बनाया, फंदे को हल्का सा लूज रखेंगे और धागा अपनी तरफ ले आएंगे, आगे से सिलाई डाल लेंगे और फिर से हम फंदे को सीधा बुन देंगे। तो देखिए एक से तीन हो गए। अब एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर एक के तीन बनाएंगे। एक फंदा बनाया, इसे लूज रखेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से आगे से सिलाई डालकर फंदे को सीधा बुनेंगे। तो एक से तीन हो गए और उतार देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे और पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर हम धागे को पीछे करेंगे, एक फंदे के तीन बनाएंगे। देखिए एक बार बुन लिया, धागा अपनी तरफ करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे और फिर से इसको सीधा बुनकर उतार देंगे। तो एक से तीन हो गए, एक फंदे को स्लिप कर देंगे, फिर एक फंदे के तीन बनाएंगे। और ये ध्यान रखिएगा, यहाँ से ये जो स्लिप किए हुए फंदे के पीछे से धागा जाता है, इसको ज़्यादा टाइट नहीं होने देना है। फिर एक फंदा हमने सीधा बुना, धागा अपनी तरफ करेंगे, इसे थोड़ा सा लूज छोड़ देंगे, इसी फंदे में सिलाई डाल के एक बार फिर से सीधा बुनेंगे तो एक से तीन हो गए। धागा अपनी तरफ करेंगे और पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागे को पीछे करेंगे और एक फंदे के हम तीन फंदे बनाएंगे। देखिए फंदा हमने सीधा बुन लिया और इसे हल्का सा लूज रखेंगे, धागा अपनी तरफ, इसी फंदे को फिर से सीधा बुन देंगे तो एक से तीन हो गए। एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर से एक के तीन बनाएंगे। देखिए ऐसे हमने इसको सीधा बुना, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इसी फंदे को दोबारा से सीधा बुन देंगे। तो देखिए एक से तीन हो गए। धागे को अपनी तरफ करेंगे और लास्ट के तीन फंदे उल्टे बुन देंगे।
पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड की सिलाई को देखिए, पहले फंदे को उतारिए या बनाइए, एक, दो और ये तीन फंदे हमने उल्टे बुन लिए हैं। अब ये जो हमने एक से तीन बनाए इसको हम स्लिप करेंगे। ये जो बीच में स्लिप किया हुआ फंदा है इसको हम उल्टा बुनेंगे। और ये ध्यान रखिए यहाँ पर ये वाला धागा ज़्यादा नहीं खींचना चाहिए। फिर से ये जो तीन फंदे स्लिप किए हुए हैं इनको हम यहाँ जो एक के हमने तीन बनाए थे इनको स्लिप करना है। अब पांच उल्टे बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर ये जो हमने डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए जो एक से तीन बनाए इनको हम स्लिप कर देंगे। जो बीच में एक फंदा स्लिप किया हुआ है इसको उल्टा बुनेंगे और यहाँ इस धागे को लूज रखिएगा। फिर से जो एक से तीन किए हुए हैं इन तीनों को ऐसे स्लिप कर देंगे और आगे पांच फंदे उल्टे। यहाँ से भी धागे को हल्का सा लूज रखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे। एक से जो तीन बनाए इन तीनों को एक साथ ऐसे स्लिप कर देंगे। बीच में जो एक फंदा स्लिप किया हुआ है इसको ऐसे उल्टा बुनेंगे। फिर जो एक से तीन बनाए इनको हम स्लिप करेंगे और पांच फंदे ये उल्टे बनाएंगे। यहाँ भी धागे को आपने हल्का सा लूज छोड़ देना है। अगर टाइट हो गया तो ये डिजाइन उभरा हुआ नहीं बनेगा, सुकड़ जाएगा। तो ये पांच फंदे हमने उल्टे बनाए। फिर ये जो एक से तीन बनाए हुए हैं इन तीनों को ऐसे स्लिप कर देंगे। जो बीच में एक फंदा है इसे उल्टा बुनेंगे। फिर एक के जो तीन बनाए इनको स्लिप कर देंगे और अब पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर से देखिए एक से हमने जो तीन बनाए इनको स्लिप करेंगे, बीच वाले फंदे को उल्टा बुनेंगे, ये जो तीन फंदे हैं इनको स्लिप करेंगे और लास्ट के जो तीन फंदे हैं इनको हम उल्टा बुन देंगे। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइएगा इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, एक और ये वाला दो। ये स्टार्टिंग के दो फंदे ऐसे उल्टे बनाएंगे। धागे को अब पीछे करेंगे। देखिए इस वाले उल्टे फंदे को छोड़ देंगे। ये जो हमने एक से तीन फंदे बनाए हैं इन तीनों में आगे से सिलाई डाल लेंगे। इस उल्टे वाले को उतारेंगे और बैक साइड से सिलाई पर हम पहले डाल देंगे। अब ये तीन फंदे हम यहाँ आगे कर देंगे और बैक साइड से तीनों फंदे में एक साथ सिलाई डालकर तीन का एक बना देंगे।
अब इस फंदे को भी सीधा बुनेंगे। अब ये जो बीच का फंदा है, इसे हम फिर से स्लिप कर देंगे। अब ये जो एक से तीन बनाए हुए हैं, इनको छोड़ देंगे। इधर से जो उल्टा फंदा है, इसे हम बैक साइड से लेंगे। इन तीनों को उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर देखिए ऐसे डाल देंगे। इसको बैक साइड से लाकर आगे कर देंगे। इसे यहाँ सीधा बुनेंगे। ये जो तीन हैं, इनमें बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा सीधा बना देंगे। अब धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और तीन फंदे यहाँ उल्टे आएँगे। एक, दो और ये तीन। अब ध्यान से देखिएगा, ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर ये हमारा आठ फंदे का डिजाइन है। अब इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करना है। तो ध्यान से देखिए, धागा पीछे करेंगे, ये जो उल्टा फंदा है इसे छोड़ देंगे, एक से तीन किए हुए में आगे से सिलाई डाल देंगे, इस एक को उतारेंगे, बैक साइड से सिलाई पर ऐसे हम डाल देंगे इस तरह से। और ये जो हमारे अब तीन फंदे हैं इनको हम यहाँ आगे लाएँगे और बैक साइड से तीन का एक फंदा सीधा बुनेंगे। इस एक फंदे को भी सीधा बुनेंगे। ये जो बीच वाला फंदा है इसे स्लिप कर देंगे। अब ये वाले फंदे हमें ट्विस्ट करने हैं। इन तीन को छोड़ के ये जो एक उल्टा है इसे बैक साइड से ऐसे लेंगे, इन तीन को उतारेंगे और इस हाथ की सिलाई पर डाल देंगे। इसको बीच में करेंगे, एक फंदे को सीधा बुनेंगे। अब ये जो तीन हैं इनमें भी बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा सीधा बुन देंगे। धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर से यही आठ फंदे का डिजाइन बुनना है। तो धागे को पीछे ले जाएंगे, इस उल्टे फंदे को छोड़ देंगे। ये जो एक से तीन किए हुए हैं इनमें फ्रंट साइड से सिलाई डालेंगे, इस एक को उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर पहले डालेंगे। इन तीनों को अब यहाँ आगे करके बैक साइड से तीन का एक फंदा बना देंगे। तो देखिए, पहले एक से तीन किए, तीसरी सिलाई पर तीन से एक हो गया। अब ये जो उल्टा फंदा हमने आगे किया है इसे सीधा बुन देंगे, बीच वाले फंदे को स्लिप करेंगे। अब ये फंदे हमें ट्विस्ट करने हैं, तो इन तीन को तो हम छोड़ देंगे। बैक साइड से एक ये जो उल्टे वाला फंदा है इसे लेंगे, इन तीन को इस हाथ की सिलाई पर डाल देंगे और इसको बीच में लाकर पहले सीधा बुनेंगे। फिर ये जो तीन फंदे हैं इनमें बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे बुन देंगे। फिर से यही पांच फंदे का डिजाइन रिपीट करना है।
तो धागा पीछे, ये जो उल्टे वाला फंदा है इसे छोड़ देंगे। ये जो एक से तीन किए हुए हैं इनमें सिलाई डालेंगे, एक फंदे को उतारेंगे और बैक साइड से इस फंदे को ऐसे ले आएंगे। इन तीन को अब यहाँ इस सिलाई पर आगे कर देंगे और बैक साइड से तीन का एक फंदा बुनेंगे, इस उल्टे वाले को भी सीधा बुनेंगे, बीच वाले फंदे को स्लिप करेंगे, इन तीन को छोड़कर बैक साइड से उल्टे फंदे में सिलाई डालेंगे, तीनों को उतारेंगे और फ्रंट साइड से सिलाई पर पहले डाल देंगे। अब ये हमारा बीच में आ गया तो इसे हम पहले सीधा बुनेंगे, फिर तीन फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक कर देंगे। धागे को अपनी तरफ लाएंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। बस इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करते जाना है। देखिए इस उल्टे वाले फंदे को छोड़ देंगे, ये जो तीन हैं इनमें फ्रंट साइड से पहले सिलाई डाल देंगे। अब इस एक को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर पहले डाल देंगे। अब इनको लाएंगे और इसके आगे कर देंगे। फिर बैक साइड से तीनों फंदे का एक फंदा हम सीधा बना देंगे। फिर ये एक फंदा सीधा बुनेंगे, बीच वाले को स्लिप करेंगे, ये जो तीन है इनको छोड़ देंगे, बैक साइड से एक फंदे को लेंगे, तीनों को उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर पहले डाल देंगे। अब इनको बीच में लाएंगे और इस एक फंदे को पहले सीधा बुनेंगे। इन तीन फंदे में अब बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक कर देंगे। लास्ट के अब दो फंदे बचे हैं, इनको हम उल्टा ही बना देंगे। तो तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई है और इसकी उल्टी साइड है। अब इस चौथी सिलाई को आप धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। अब इसमें हमें कोई भी फंदा स्लिप नहीं करना है, सारे के सारे फंदे उल्टे बुनते हुए सिलाई को कंप्लीट करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब इन्हीं चार चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाएंगे तो इस तरह से आपका ये बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए बिल्कुल सेम टू सेम पहली सिलाई जैसे मैंने बुन के बताई थी, तीन फंदे उल्टे, एक के तीन बनाइए, फिर एक फंदे को स्लिप कीजिए, फिर एक के तीन बनाइए, फिर पांच फंदे उल्टे, ऐसे इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग करनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.